खुशी और गम में साथ हो तेरा प्रान बर अंद में नान हो तेरा खुशी और गम में साथ हो तेरा प्रान बर अंद में नान हो तेरा तेरी जीवन का सहारतो ए प्रभू तो ही तो तेरी जीवन का सहारतो अरात ना करो दिल से दिल से तेरी जीवन करो अरात ना करो दिल से दिल से तेरी जीवन करो अरात ना करो दिल से दिल से दिल से दिल से लेक्षन अपने हाथों को उठाए प्रभू के दास अपने प्रभू के वच्छा नों क्यों और ले चाए उससर पहले हर एक अपने हाथों को उठाए जिस नाम में है जिन्देगी वो नाम है ये शुमा से जिस नाम में है बंदेगी वो नाम है ये शुमा से ये शुमा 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 ये शु इशनल अिशनल ს्रामी रीर्षिर्ण इशनल इशनल जो डिए जो एट अब दिया को तो वड़ एड़ दो एन्था है करता हूं तेरा श्किरिया तेरे बावन में आया हूं ए तोर अरब लाया हूं तेरे बावन में आया तेरे बावन में आया हूं जो भी है तू ने दिया तेरा श्किरिया जो भी है तू ने दिया तेरे तू ने दिया तेरे बावन में आया हूं आपके लिए जो भी किया है उसके लिए उसको दिन्यवाद दे आपके जीवन में अपनी मर्जी पूरी करे अने ते तमारा जीवन निंदर तेनी इच्छा पूरी करे एमनाथी मीश्य सुंदर बावत बीजी कई हो श्के तु राजाओं का राजा है तु राजा वनो राजा छे तु प्रभूओं का प्रभू है तु ठाओ तु है और तु आने वाला है तु हतो तुझे अने तु आउना रोच छे गने जंगलों में तू सेप के बेड के समान है अने प्रभु घना मोटा जंगल नी अंगर प्रभु तू अमारा माठे सपर्जन अवरुक्षनी समान छे जिद्धों ने तेरी और नहारा उनोंने जोदी पाई अज एक बार फिर से हम तेरे सामने है तू हमारो राजा है हम तेरी प्रजा है अज एक बार फिर से अपनी बाते सुना अपनी प्रजा को तेरे पीछे चलना सिखा तुने इसराइलियों पर अपने काम और मुसा को अपने रास्ते दिखाए थे आज अपने मार्ग हम पर प्रगट करो कि अब किस तरफ चलना है कि प्रभव में कयी तरफ जयवानू छे अब कैसे जीना अमारे किवीधे जीवानू छे अब आशिश्ते प्रभु अमने अस्षिर्वादा आपो आवापको सारी महीमा देतु अमे तमने सघ्डो महीमा अपिये छे एशु के नान में दूआ करते हैं एशुना नाम में प्रात्र ना करिये छे आमें एमें आमें आओ प्रभुना माते जोरदार तारियो नाज पुन कड़ावे आँ सब्भेट चाहेंगे अपने बदा जापना स्थान में बेसी सुंग शेक वन तो थ्री मेरी आपसे नमर विंती है कि जब वो वजन शुरू हो तो कोई यहां वहां बूर ना करे मारी तमने नमर विंती ज़े जारे वच्चन यहां थी वेचवा माँ आवे समय तमारा माँ थी कोई पॉन आम तेम उठावट करशो नाई ऐसी मीटिंग्स रोज और्गनाइस नहीं होती आवी सभा दर रोज आयो जन थती नथी और मैं पूछना चाहता हूँ जो लोग अंत में बैठे हैं क्या वो में सुन पा रहे हैं अने हूँ पूछवा मांगू जो यह वो पाक्षड बेठा चे शो तमें अमने सांबरी सको चो बराबर और जो लोग खड़े हैं मैं विन्ती करूँगा कि वो कहां पर बैठ चाहें जे लोग को उभाज है मने हूँ विन्ती करीज तमें तमारू स्थान ले ले सो गम्मेतियां तमें बेसी सको चो एक बार फिर से मैं दब ब्लेसिंग चर्च को दन्यवाद देता हूँ जिनोंने मुझे यहां पर आने का न्योदा दिया फरी एक बार ब्लेसिंग चर्च नो हूँ आभार मानू जो जे मने मने आस्थान मा आवा माट आमंद्रना प्यू पास्टर जोसफ और की पूरी टीम का हर युवा का मैं दन्यवाद देता हूँ पास्टर जोसफ भाय ने एमनी पूरी टीम नो दरेक युवान नो हुपस कड़ा आभार मानू जो और हर उस पास्वान का जो इन मिटिंग्स में उपस थित्ते और जो आज भी आये हैं मैं हर एक को शुकर करता हूँ कि आपने अपना समय निकाल के आप यहां आए जटला पास्टर वा सभाव मा आवया ने जेवा जरात्री अपन आवया जो प्रतियक पास्टर नो हुआ भार मानू जो कि तमें तमारो किंती समय काढ़ी ने तमें आपनी तरफ से एक बात कहना चाहता हूँ हो सकता है हम सब अपने अलग-अलग कलीस्याओं से यहाँ पर आए हैं मैं आपसे विन्ती करता हूँ अगर कभी भी आपको उनकी कोई चीज अच्छी नहीं लगती है तो उनसे बात करें पर उनका नाम न खराब करें जो तमने इमनी कोई पाण बाबत तमने पसंद न थी तो तमने इमनी साथे वात करो परंतु क्यारे पाण इमना नाम ने तमने खराब कर सो नहीं अज जब मैं शांग को दुआ कर रहा था तो मुझे प्रभू ने एक बात कही कि आज बहुत सारे लोग ऐसे आने वाले हैं जो अपने पास्टरों के बहुत खिलाब बात करते हैं अगर वो कहां गलत हैं भी तो आप उनके लिए दुआ करें खोदा खोदी उनसे निप्टेगा अने जो ते इमना क्यां जीवन नी अंदर खोटों छे क्यां भूल करें छे तो तमे प्रभू ने प्राथना करो प्रभू पोते इमने पकड़ छे पर आप उनके लिए कुछ न कहें पर उन्तु तमे इमना माटे कसू कहसो नहीं मैं आखको कहना चाहता हूँ यहोवा के अभिशिक्त को नच्छुएं हूँ तमने कहवा मांगू छे यहोवा ना भिशिक्तो छे इमने तमे सपर्ष करसो नहीं हूपाण घणीवदी बाबो तो मा, घणा लोकों नी साथ असहमत हों छों, पर मैं किसी के विरोथ में नहीं हूँ मजे भरोबलम लोगों से नहीं, सिस्टम से है मैं अपने YouTube चनल के थे रूब बहुत करेक्ट करने की कोशिश करता हूँ अगर आप यूट्यूब पे जाएंगे मेरा नान टाइप करेंगे सुरज प्रिमानी तो कम से कम आपके सामने 400 वीडियो सा जाएंगे मेरे अगर आप देखिए मैंने हर वीडियो के अंदर मैं मस्यों को इंकरेज करता हूं कि उन्हें सही जिनी चाहिए मैं आपसे विन्ती करता हूं रिस्पेक्ट यो पास्टर और के दुआ करें और के परिवार के दुआ करें और सबसे मुख्य दुआ उनके लिए करें कि वो बुराई से बचे रहे मैं आपको बताना चाहता हूँ इन साथ सालों में कई बार मैं और मेरा परिवार डिमॉनिक अटेक्स हमने फील की कई बार मेरी मम्मी बिमार पड़ गई कई बार मज़े अपने पापा को हॉस्पिटल में अटमेट करना पड़ा और आप हैरार हो जाएंगे ये सब कई बाहर मीटिंग प्रचार करने से एक दिन पहले होता था मैं साफ साफ देख पाता था कोई मुझे रोकने की कोशिश कर रहा है परमेश्वर मेरा गवा है इन साथ सालों में एक मीटिंग कैंसिल नहीं होई गया परमतु प्रभू मारो साक्सी छे क्या सांत वर्चना समय गाडा मा एक पण सभा रद थाई न थी परमेश्वर मुझे हर जगा लेगया प्रभू मने दरेट जग्यामा लेगया छे इसने मेरे परिवार की रक्षा भी की अने तेने मारा परिवार नू रक्षन पन करियो छे और कई बार ऐसा हुआ मैं अपने घर से निकला और जहां पर मेरी प्रीचिंग थी में वहां पहुंचा तो मुझे घर से कॉल है अब सब ठीक है अने घणी जग्याओ माई उथ हयो के जहां मारे सभाहती है जग्या मां हो गयो अने त्यां पहुचिया बात मने वो फोन आवियो के घरे बद्दूज बराबर छे शायद आपको इसका अंदाजा भी नहीं होगा कि पास्टर को कहां कहां से गुजरना पड़ता है कदाज तमने आब आब आबतनों अंदाज पर नहीं होई कि एक पास्टर नहiej केवी केवी परिस्तिती माधी पसार्थ होँपड़े जे आज की शाम आज निरात्री है मैं चाहता हूं मैं सिर्वा आब को जीना चाहता हूं ुमात्र तमने 3 सेकंड़् आपपा मांगों जो और मैं चाहता हूं के इन 30 सेकंड्ट में आप पास्टर और उनके परिवार के लिए दुआ करें। मंधले के लिभी दुआ करो. One. Two. Three. Pray. ना करो. Thank You Lord Jesus. Thank You Lord Jesus. Pray for Your Pastor तमारा पास्टर ने माठे प्राथना करो. Pray for Your Old Church. तुमारी जूनी मंड़ीने माटे प्राथना करो कि वहां पर सारी गड़बडियां खता हुआ कि त्यां धरेक प्रकर्निक गड़बड एक दूर थाई जाए प्राथना करो जीज रोड़ टीका तन्यवादabling sofort में करो आपंगट शुकिनामन व कि अमें अमे सबसे पहले अकरी मीटिंग है और मैं क्या फैराचू क Бाई राघ इंग हुआ आपको बोलना चाहता हूँ डॉन्ट ट्रांसलेट जैसे एक बहुत अच्छे विक्ती है और इन्होंने दो दिनों में बहतरीन काम किया है आए मैं चाहता हूँ आप सब इनकली ताली बेज़ाइब मैं आपको सच कहता हूँ ट्रांसलेट करना खतरनाक काम है अनुवाद करवानू खतरनाक काम चे एक वर्ड अगर उन्हें मेरा उल्टा ले लिया पुरा संदिश बदल जाता है प्रभू मेरा गवाँ है मैंने सबसे जाता आपने से जाता इनके लिए दुआ की ती प्रभू मारा साक्सी चे मारा करता पन वधारे में इमना माटे प्लातना करिया दी यह बहुत जरूरी है कि शेक बंटू थू थू यह बहुत जरूरी है कि हम नियमों का पालन करें गलुजरूर नऊठेक आपने नियमों नऊपालन करिए एक दिन एक दिवस एक जवान लड़का की एकसिडेंट में मौत हो गई नई, अलिल्फ का उसका आकसिडेंट हो गया ओной तो एक ख्रिस्टि छोक्र हो दो जेसे वो उपर गया जेवो ते उपर गयो, परमेश्र के सामने पहुंचा, प्रभु नी आगर पहुंचयो, और प्रभु पे चिलाने लगा, अन्य प्रभु पर ते पुखार वाला गयो, इतना जल्दी क्यों बुलाया तुने मुझे, फिटलो जल्दी ते मने केम बुलावी ली थो, शादी भी नहीं की थी अभी तक मैंने, मैं तो लगनपन करया नहीं था, बहुत कुछ करना था, घ्रभु बदू मारे करवा नहीं तो, यह कोई तरीका है, तो आँ कोई रीप छे, तो तो प्रभु ने एक स्वर्दूत को बुलाया, जो हमेशा उसके साथ रहता था, उसको बुलाया, प्रभु यह वास्ता माई एक स्वर्दूत के जह हमेशा इमनी साथ है रहता हो, तो इस स्वर्दूत ने प्रभु यह बोलावयो, प्रभु ने का जब इसका एक्सिडेंट हुआ तो किदर था, प्रभु यह कोई उसका एकस्मा था यो तो त्यारे तो क्या हा थो, बुला एमने कोहिँ के प्रभू हुँ इमनी बाजुमाझ इमनी कार्माझ बेठो थो, तो बुला बचाया क्यों नहीं तो पॉछ इमने कोहिँ के एकिम इमने बचावियो नहीं, बुला रास्ते पे लिखाता असि से जादा इसने असी से ओपर लिया में उतर गया, बशता माझ वह भारत दिश्मा आजकाल कोई पॉंट ट्राफिक नियोमों नू पालन करता नधी। अमारे खून में है जहां लिखाय थूकना नहीं अपने उदरी थूकेंगे। अपना लुहिमा जे आवी गवी चे जहां लखेलो हूँ जो गवर्मेंट्स रूल बनाती है उनका पालन करें। हूँ तमने विनंती करूँ छूँ जे सरकार नियोमों बनावे थे इननों पालन करो। हमारे चर्श में एक अंकल आते थे। हमारी मनड़ी मां एक काका आता हाधा। हमैशा बड़ी बड़ी बातें। हमैशा मुटी मुटी बड़ बातो। यह करने हैं। वो करना हैं। हाँ करवानू छे। ते करवानू छे। एक दिन मैं घर पे गया। दर्वाजा ही नहीं क्होल रहे थे। दर्वाजों खोलता नोता तो जैसे उन्होंने दर्वाजों खोला एक व्यक्ति उनके घर से उतर नीचे बार निकला तो मैंने उनसे पुछा ये कौन है और मैं इमने पुछियो कि आ कौन छे बला कोई नहीं है वो आता रहता है लेकिन उनकी पत्नी जो है थोड़ी बूड़ी है पर वो में साथ बहुत अच्छे सम्मन में है उन्होंने कहा हमारा मीटर जो है वो बहुत दोड़ता है ये आत्मी कुछ डालता है फिर मीटर आईस से दोड़ता आपने कहा वाज सुनिये जूटों ने जूटों से कहा सच बोलो आजकल बातें बहुत बड़ी बड़ी है जीवन बहुत अलगे ये बहुत ज़रूरी है हमारे शब्द और अमारा जीवन एक हो जिसके शब्द अलगे जीवन अलगे बाईबल उसे पखंडी कहते मैं आपको बताना चाता हूँ नए नियम में सबसे बड़ा गुना है अपने आपको उतना पवित्र दिखाना जितना हम पवित्र हैं है भी नहीं अपने नवा करार नियम दर एज बाबज सव्थी खराप मां खराप छे कि आपने आपनी जाते एटला वदा पवित्र भी जाओने देखाड़े कि जेटला अपने पवित्र न थी आजकल बहुत सारे लोग जो चर्च में आते हैं इतने नमर दिखते हैं लेकिन घर के अंद नमर प्तनी से बात करते थे जारे सगई था यहाथ- करते थी तूरा तरा तरा टाकि रहना को चादी के则 पूछी पोछतय ک्या बनाना लेकिन कर्च में अंदर सश्चर को प्रेज लौड सश्टर परन्त मंडड़ी मां तो बेन वी तो प्रेज दो लौड बेन मेरे लिए कुछ काम है मारा माटे कई काम छे एक ही काम है तू सुदर और कोई काम नहीं है वी जुकाई काम न थी मंडड़ी मां बेनों से बहुत नमरता से बात करेंगे गर पे बेवी से नोकरानी की तरह बात करेंगे मंड़ी मां बेहनों नी साथे बो प्रेम्ती बात कर से परन्तु घर मां पतनी नी साथे नोकरानी नी समान बात कर से बाइबल एवा लोको ने धोंगी कहे छे बहुत सारी बैने अपने पास्टर की अपने पती की बुराई पास्टर से करती है अने घणा वदा बेहनों पोता ना पती नी खरावातो पास्टर ने कहे छे क्या ये सही है? सु आ साचू छे अच्छी बात है ये? सारी बाब अच्छे हा माईकी की बाते सांस को सांस की बाते माईके को अच्छी बाते हैं ये? पियर नी वातो सासूने ने सासूरा नी सासूनी वातो पियर माई सासूरा नी सासूनी वातो ये कुछ और नहीं मैं ये सिख के जरूर जाओंगा सेर नी स्बीन पलों यहां की बाद यहां की बाद यहां बंद करो आज इन दिनों में एक नए मूरक भी आए हैं उनका जिक्र मेंने आज की सुभे की मिटिक में किया था चर्चा अने ए व्यक्ती नी चर्चा आजे सवारनी सभामा में करी हती इन मूरकों से भी मिल लो किसी व्यक्ती के पास जाएंगे मैं तेरे को एक बात बताता हूँ लेकिन किसी और को मत बताना मैं तेरे को भी कसम देता हूँ तेरी मा की जो मैं बोल रहा हूँ किसी को मत बताना कोई ने कहिस नहीं मजे बात बताओ जो बात मेरे पेट में निट की ये मेरा अच्छा मित्र है लेकिन मुझे ये भी याद रखना है इनका भी अच्छा मित्र है अगर आपको जानना है कि चुगली मारना कितना गंबीर पाप है तो दानियल पड़ो जो तमारे जानवो हो एक चाड़ी चुगली करो एक इटनू गंबीर काम छे तो दानियल नो पुस्तक माजो बाइबल कहती है जिन्होंने दानियल की चुगली मारी थी उनको राजा ने शेरों की मान दे फिकवाया था अने बाइबल एबु कहा छे के जे लोकों ये दानियल नी चाड़ी जुगली करी हती इह लोकोंने राजा ये शीना बिल मा नाख्या हता बहुत सारी बहने होती ना चापड़ चापड चापड़ चालु ही रहता है इनका कर बहें पर बहें कि अगार्इब में लुकल्ट ट्रेंट से निचे उतरा दो बैने रेलवे ट्रेल ट्रेक परते नीचा रहे घूसे पूछ रहे थी आलू कितने का लिया हूब अने तहे एक बीजाने पूझी रहे थे कि केटला मां बटागा ली था रेल्वे ट्रेक उपर पाटा पर बताई नहीं चलता है जबने कई ख़बरज पड़ती नथी कलम यहां से जब बाहर निकल रहे थे बहुत आले जा रहे माई यहां थी बाहर निकली रहा था अने तमने ख़बर से मोट्टा भागने जे ट्राफिक को ना जे वह थू और ते बात कर रही थी बैनो बात करी रहा था जुन्ट लगा के वर अब टोड़े वाड़ी ने अनो टी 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 आमे तो होन मारे ने टी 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 मैं सूच रहा था इतना ट्राफिक है क्यों वह तो विचार करें रहा था कि सामा टे आट ले वदू ट्राफिक छे एक बार तुम मैं इसे देखा पूरा रस्ता खाली था आगे लोग बात कर रहे थे परंतु मोटा भागना लोगों ने में जोया के लोगो रस्ता पर उभा रही ने टोड़े वड़ी ने वातों करता हा था मैं आँको सच बताता हूँ खुछ रहने की सबसे बड़ी चावी है कम बोलो येशु ने कहा तुमारी बात हाँ की हाँ और तुमारी बात ना की ना हो जो उससे अधिक है वो बुरा है जो इससे अधिक है वो बुराई है जो इससे अधिक है अने जे ना करता हां करता हां ना करता ना वधारे जे पर तुछे ए खराब छे इस बात को याद रटना आप जिन से बहुत अधिक बात करते हैं कल वो ही जब आपके थोड़े विरुद में जाएंगे ना आपकी बातों को गलत तरीके से प्रस्तूत करेंगे कम बोले अप बहुत सारी मुसीबतों से बज्जा हुए अमेन आईए मैं चाहता हूँ इस समय हम अपना दाइना हाथ उठाएं आवो आ समय अपना जमना हाथ ने उपर उठाविए दर एक जान तमारा जमना हाथ ने उपर उठाओ अपनी आँखों को बन करें परमिश्वर पिता मैं येश्व के नाम में तेरे पास आता हूँ मैं विश्वास करता हूँ कि तू आज हमसे बात करेगा मैं विश्वास करता हूँ कि तेरा वचन आज एक बार फिर से आख की तरह अमारे अंदर आएगा मैं विश्वास करता हूँ इस आखरी शाम में तु अपने लोगों से एक बार फिर से बड़े सामर्थी तोर पर बात करेगा जिवोनों बदला से लोग तीरी और फिरेंगे लोग को थमारी तरप फर से येशु को महिमा मिलेगी कोई पास्टर नहीं कोई संस्था नहीं कोई चर्च नहीं कोई इनसान की महनत नहीं कोई मानस नी महनत नहीं सिर्फ येशु को महिमा मिलेगी मात्र इशुने महिमा मन से सरव उसे आदर मिलेगा मात्र इबने आदर मन से लोग उसे जानेंगे लोग ओ इमने जान से येशु के नाम येशुना नाम आमेन इसे पहले कि मैं आज के वचल की शुरुवात करूँ मैं सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर आपसे प्रेम करता है और ये प्रेम उसने अपने बेटे येशु मसी के द्वारा प्रगट किया है याद रखिएगा प्रात्ना का उत्तर परमेश्वर के प्रेम का प्रमाण नहीं है क्रूस पे ईशु की मौत उसके प्रेम का प्रमाण है याद राखो तमारी प्रात्ना नोचे जवाब तमने मड़े चे ए परमेश्वर ना प्रेमनी साबिती न थी परम्तु एना पुत्र इसु खृष्ट नू वदस्थम पर नू जे मरणु छे ए परमेश्वर ना प्रेम नी साबिती छे बहुत सारे लोगों को लगता है कि अगर मेरी प्रात्ना का उत्तर नहीं आरा इसका मतलब है परमेश्वर मुसे नाराज है पर मैं आपको बताना चाता हूँ प्रात्ना का उत्तर आना परमेश्वर के प्रेम का प्रमाण नहीं है परम्तु एसु खृष्ट नू वदस्तम पर थेलू मरण। ये परमेश्वर ना प्रेम नी साबीती छे बाइबल बताती है एक रात वो अरेस्ट हुआ रोम सरकार ने उसे अरेस्ट किया बाइबल ऐसा बताती है दाड़ी से उससे खीच के ले गए वचन कहता है सबसे पहले उसके सर पे एक जोर की लकडी मारी गई थी मैं आपको बताना चाहता हूँ जब ईशु को सरकंडा वो लकडी लगी ईशु की 50 प्रतिशत मौत वहीं हो गई थी उसके बाद बाइवल बताती है उसे कोड़े मारे गए बाइवल बताती है जब उसे एक कोड़ा लग रहा था ऐसा इतिहास कहता है कि उसकी नव जग़ाओं का मास निकल रहा था इतिहास कहता है जो लकडी उसके उठाई थी उसका वजन 65 किलो से भी जादा था अने इतिहास है वो कहे जे वदस्ताउं नी लाकड़ू जे उचक्यों हतो ए कभी वो मोर दैन 65 किलो थी पन वधार इमनो वजन हतो बाइवल बताती है वो कभी पिलात उसके पास जा रहा था और कभी हरोद उसके पास जा रहा था वो कोड़ गूम रहा था कोई भी उसका न्याए नहीं कर पा रहा था कोई भी उसमें दोश नहीं पा रहा था कोई पाण ने इमनी अंदर दोश मड़ी रहा था नो तो उसकी हालत ऐसे हो गई थी कि वो अपना कुरूस तक नहीं उठा पा रहा था उन्होंने एक व्यक्ति को बेगार में उठाया जो उसकी बेगारी करे मजदूरी करे और शिमोन नामक कुरेणी व्यक्ति ने उसका कुरूस उठाने में उसकी मदद की और उसके बाद उसे एक जगा पे ले गए जिसका नाम था खोपड़ी और वहां पर उसे कीले मारे गए और शे टांग दिया गया और वहां पर भी उसने यही प्रात्ना की के हे पिता इन्हें शमा कर क्योंकि यह नहीं जानते हैं यह क्या कर रहे क्या ऐसा हो सकता है कि कोई किसकी हत्या कर रहा है पर उसे पता नहीं चल रहा है कि वो क्या कर रहे और बाइबल बताती है उसके बाद जब वो उसकी मौत हुई बाइबल बताती है उसके बाद यूसफ नामक एक व्यक्ती ने उसको लकडी से नीचे उतारा उन दनों में दनवानों की एक पैचान होती थी वो अपनी कबर खुद खरीत थे और उसने ईशु को अपनी कबर डिफ्ट में दे दी थी और इशु को वहां रख दिया गया तीन दिन के बाद जब कुछ लोग उसके बदन को देखने जा रहे थे उनके हाथ में कुछ खुश्बू और सुगंद्र वस्तुएं थी और जैसे वो वहां पर गए उन्होंने क्या देखा पत्थर कबर से लुड़का हुआ पड़ा था जहां इशु का पैर और सिर्था वहां बैटे थे अन्यारर थे वो ये अंदर जाए छे ने देखे गरदा और वो स्वर्दूत उनसे कहते हैं तुम एक जीवत को मरे हुँ में क्यों ढून रही हो और जाओ और सबको बताओ वह जीवी उठा है और बाइबल बताती है वो मुर्दों में से जीवी उठा और मैं आपको बताना चाहता हूं जिन्दा होने के बाद उसने कई बार अपने आपको फाबित किया कि वो जीवित है Bible एक एमानदार किताब है Bible बताती है उसके चेलों को शक हुआ था कि वो जीवी उठा है मैंने बहुत सारी किताबे बढ़ी थे पहला में घणा बदा पुस्त को वाँ चिया नेवू टका पुस्त को नियंदर जे सारी वातों जिनलों को ये करी चे एज लखवा मा आवियू चे पर बाइबल लिके ऐसी किताबे जो कुछ बुरा हुआ था वो भी लिखा गया है बाइबल मनुश्यों से कोई बात नहीं चुपाती और बाइबल बताती है उसके चेले उस पे शक कर रहे थे वे विश्वास करे इसलिए उसने उनको भुनी हुई मचली का तुकड़ा भी खांके दिखाया मुर्दों में से जी उतने के बाद बाइबल कहती है वो चालीस दिन चालीस रात उनके बीच में रहा था पॉलूस कहता है पांसो से अधिक लोगों ने उसे देखा था और उसके बाद बाइबल कहता थी है चालीस दिन के बाद वो आईस्ते आईस्ते स्वर्ग पर उठा लिया गया ये कोई कालपनिक बाते नहीं है ये सकते है जो प्रभू के वच्छन में पाया जाता है और बाइबल बताती है चालीस दिन के बाद वो उनके देखते देखते स्वर्ग परुखा लिया गया जब उसके चेले उसे जाते हुए देख रहे थे तो उनने क्या देखा एक बादल ने उने पकड़ लिया मैं आपको बताना चाहता हूँ ये साधारन भादल नहीं है ये वही बादल है जो मूसा के आगे आगे चलता था पुत्र को पवित्रा आत्मा लेने आया था असमान पर और जैसे उन्होंने देखा के बादल ने उसे चुपा लिया उसके बाद तो स्वर्दूत नीचे आए और वो चेलों से कहते हैं तुम इस तरह उपर क्या देख रहे हो यही ईशू जो उठाए गए हैं बहुत जल्द वापस लोटेंगे मैं उसका एक संदेश वाख होने के नाते आपसे कहना चाहता हूँ पहुत जल्द हमारा प्रभू हमें लेने वापस लोटेंगे पर मैं आपको एक और चीज बताना चाहता हूँ यह चीज आपको हैरान कर देगी बाइबल कहती है प्रभु येशू मसी पापियों के लिए आय थे धर्मियों के लिए नहीं जब वो पहली बात इस पृत्वी पर आया तो वो धर्मियों के लिए नहीं वो गुनेगारों के लिए था बहुत सारे लोग कहते हैं मैं पापियों का नाश करने आया लेकिन ईशू कहता है मैं पापियों को मारने नहीं और बच्छाने आया जो लोग सिगरेट पीते हैं, दारू पीते हैं, ड्रक्स लेते हैं, गंदे काम करते हैं, बाइबल बताती है, उसका पहला आगमन उनके लिए था लेकिन ये चीज अब आपको हैरान कर देगी अब वो किसी घुनेगार के लिए नहीं अप उनके लिए आएगा जो उसके साथ चलते हैं उसका पहला आना पापियों के लिए था पर अब उसका दुबारा आना धर्मियों के लिए होगा परम्तु हवे एमनों बीजी वकत नो आवों ए म्याईलो को ना माटे नुझे इबरान्यों की पद्री कहती है पहले तुमने उसे पाप में देखा था पर अब तुम उसे पाप में नहीं महिमा में देखोगी हाँ हीबरोन बत्रन यंदर बाइबल आपने एम केचे के तमें पहला इमने पाप में अंदर जोयो हतो परम्तु हवे पची तमें इमने पाप मा नहीं इमने तमें महिमा मा जोसो पहले हमने उसे क्रूज पे देखा था तूटा हुआ पहले हमने उसे देखा था कि वो हमारे गुनाहों को लेके वाहा पर था पहले हमने उसे देखा कि वो यरुशलम में गदे पे आया था आपको बताना चाहता हूँ अब वो गदे पे नौकर होके नहीं अब वो दूला होकर गोडे पे आएगा आप इस बार अब उसे टूटा हुआ नहीं अब आप उसे परमेश्र की महिमा में देखोगे यही हमारी कलीस्या की एक जीवित आशा है कि वो बहुत जल्द हमें लेने के लिए लोटेगा मैं आपको बताना चाहता हूँ उसका आना गुनेगारों के लिए अप नहीं होगा एक धर्मी व्यक्ती वो होता है जो उसके साथ चलता है आज बहुत सारे लोग कलीस्या आते हैं प्रात्ना करते हैं वचन पढ़ते हैं उन्होंने पवित्र आत्मावी पाया है वो कलीस्या जाते हैं पर आज भी वो खुदा के साथ नहीं चलते मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं आपको इस बात का एक प्रमाण दे सकता हूँ आपको कैसे पता चल दिगा के एक व्यक्ती प्रभू के साथ चलता है के नहीं चलता है आपको बताना चाता हूँ जो लोग प्रभू के साथ चलते हैं उनमें एक बहुत अच्छी बात होती है और उनमें सबसे अच्छी बात ये होती है वो डबल टॉप नहीं करते सामने बढ़ाई और पीछे बुराई वो नहीं करते हमारी कली से भरी पड़िये ऐसे लोगों से जो सामने बहुत अच्छा प्रेजन करते हैं लेकिन हमारे बात वो कुछ औरी बात करते किसी को किस करना एक प्रेम का प्रमान है यहुदा स्क्रोती ने प्रभू येशू मसी को चुम्बन देके पकड़वाय था बर अपने आप से पूछी क्या उसके अंदर येशू के लिए प्रेम था दिख रहा था कि वो प्रेम कर रहा है लेकिन अंदर कुछ और था बाइबल कहती है कुछ ऐसे भी है जो मूझ से आशिरवाद देते हैं पर मन से कोचते हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि आप लोगों के सामने दिखाते हैं कि हम उनसे प्रेम करते हैं पर उनके पीट के पीछे आप सिर्व उनकी बुराईया करते हैं आपको बताना चाहता हूं ईशु ऐसों के लिए नहीं आएगा हूं तमने केवा मांगू चुकि इसों भीजे वकट एवा लोकों ने माटे नहीं आवे क्यूं अकने दिनों में यहुन्ना बप्तिसमा दाता और येशु ने लोगों को सांप के बच्चों कहा कभी आपने सांप को देखा है अगर नहीं देखा है तो डिस्कवरी चेनल पर देखिए कभी आपने देखा है सांप की एक जुबान में दो जीवे होती है मैंने न्यूमरस टाइम डिस्कवरी में देखा है इस वचन को सिस समझने के लिए मैं डिस्कवरी चेनल देख रहा था अने घड़ी वो खते में ए डिस्कवरी चेनल पर सांप ने जो हो छे आवच्चन ने समझवाने माटे हूँ जो हो तो एक ही जुबान में दो छेडे अने एक कजीबनी अंदर बे भागो हो छे आज विश्वास्यों के पास बाइबल है परमिश्र का भाए नहीं है घर में कोई भाए नहीं है ऑफिस में कोई भाए नहीं है पुल्पिट पे कोई भाए नहीं है घर मा के ओभिस मा के पुल्पिट पर पांड कोई भाए न थी कुछ भी बोलते रहते हैं कई पांड ते वो बोलता रहे छे लोगों को मिसलीट करते हैं मैं आपको फिर से कहना चाहता हूँ वह ईशू जो आज से 2019 साल पहले आया वह दुबारा उनके लिए आएगा जो उसके साथ चलते हैं बाइबल तीन लोग का जिकर करती है जो जीवित उठाए गए हैं सबसे पहला व्यक्तिता हनोक दूसरा व्यक्तिता एलिया प्रभु येशु मसीय आने त्री व्यक्तिता हैं अपने से कितने लोग इस बात को जानते हैं हनोक जिन्दा उठाया गया था बहुत सारे लोग जानते हैं पर बहुत कम लोग जानते हैं कि उठाए जाने से पहले उसकी गवाई दी गई थी कि उसने परमिश्र को प्रसंद किया था मुझे लगता है हनोग और प्रभु के बीच में माचा थी हनोग ने अपने जीवन में बहुत को मरते हुए देखा था और उसे प्रभु से का प्रभु अगर मैं आपके साथ चलू तो क्या ऐसा हो सकता है कि मैं नमरूँ प्रमिश्र ने का हाँ यह हो सकता है और प्रभु के साथ चलते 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 एक दिन वो लोब हो गया अने एक प्रभु नी संखाते चालता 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 एक दिवसे ते अलोब थाई गयो उसके उठाए जाने से पहले बाइबल बताती है उसकी गवाही दी गई के उसने प्रभु को खुश किया था अने एमने उपाणी लेवा मावियो जीवतो ए पहला बाइबल नी अंदर आपने जो ये चे के नावी से साक्ष्या आपा माविया थी के धेने भोताना जीवन द्वारा प्रभु ने खुश करियो हतो बाइबल बताती है जो पुराने नियम में हुआ वो हमारे लिए लिखा गया है आज बहुत सार लोग प्रभु के लिए तयार नहीं है पर उसके आने की बाट जो रहे हैं बाइबल वार्निंग देती है के पांच कुवारिया रह गई थी मैं आपको बताना चाहता हूँ जैसे हनोक के लिए ये गवाई दी गई कि उसने उठाए जाने से पहले प्रभु को खुश किया वैसे ही वही लोग कलीस्या से उठा लिए जाएंगे जिनोंने उसे प्रसंद किया था संडे में चाहते हैं प्रभू ने प्रसंद करयो जाते हैं ने तमवारे दारू लड़का लड़कियां आपस में गल्फ्रेंड बॉइफ्रेंड का रिलिशनशिप रखते हैं येशु के नाम से कहता हूँ आप खतरनाक स्टेक में हैं मैं आपको फिर से कहता हूँ पश्चाताप करें आप यहाँ हैं मैं भी यहाँ हूँ कुछ साल रुकिये पश्चाताप का संदेश लगपक बंद हो जाएगा के आजकल लोग पश्चाताप के विशे में कुछ सुनना ही नहीं चाहते आज इनसान को चाहिए मेरी जरुतों के लिये बात करो यह बाइबल नो अंत मानसों नी जरुवयातों नहीं परन्तू प्रभू नो महिमा छे हम बाइबल इसलिए प्रचार नहीं करते ताके मनेश्चों को उसकी जुरते मिले पर हम इसलिए प्रचार करते ताके परमिश्र को महिमा मिल सके आज जो संदेश जो अब आदा गंटा में देने वाला हूँ मुझे माफ कीजिगा ये संदेश सब के लिए नहीं है जो स्टार्टिंग के दो दिन मैंने मैसेज़िस दिये हैं वो लगबग हर एक के लिए थे पर आज चो मैं संदेश दूँगा ते बद्धा माते न थे ये सिर्फ उनके लिए है जो सच में प्रभु को अपनी जिंदगी देना चाहते जो सच में प्रभु के साथ चलना चाहते हैं मैं विश्वास करता हूँ आज का संदेश शायद आपको अमीर न बनाए बनिश्व के तमने ते धन्वान नहीं बनावे बड़ा व्यक्ती नहीं बनावे फेमस नहीं बनावे अगर आज का संदेश आपने सुन लिया और अगर आपने इसको समझ लिया मैं येश्व के नाम में कहता हूँ जब वो बादलों पर आएगा आप उसके सामने निर्दोष ठहरोगे वो आपको पहचान लेगा सबसे पेनफुल चीज कि वो बादलों पर आए और मुझे नहीं पहचान ते वादलों पर आवे और मने नहीं बनावे कि जिस एश्व के लिए मैं अपनी जिन्दगी दी वो ही मुझे नहीं जाने जितने भी पास्टर्स यहां बैठे हैं मारी आवात्न तमे खोटी रीते समस्व मैं मैं आपसे कहना चाहता हूँ अपनी सिवकाई से ज़ादा परमेश्वर को महत्वदे मती की किताब में लिखा गया है उस दुन बहुत सारे लोग आके कहेंगे हमने आपके नाम से दुष्टात्मा निकाली ये किया वो किया पर वो उनसे कहेगा मैं तुम्हे नहीं जानता सोचो कितनी खतरनाक बात है जिसमें से दुष्टात्मा निकाली ये व्यक्ति नीचे छे एक समय था एक समय हो तो मैं एक पास्टर्स मिटिंग ले रहा था और मैं तेनेवाद करता हूं वहां कि पास्टर ने उस चीज़ को इतना पॉजिटिव में लिया अने हूं आभार मानू चोई पास्टर नो के ए त्याना पास्टर ने बाबत ने एकली हकारत मकरी ते लिधे आज चानते हो बहुत स्वार लोग सेवकाई कैसे कर रहे है इंदनों में इस ट्रेन पर लिखा है ये ट्रेन स्वर्ख जा रही है और हमें आग्या मिली है कि इस ट्रेन को भरो जानते हों ट्रेन कैसे बर रहे है और लोग को खीचना है जितला खीच सकते खीचना है हम जानते हैं ट्रेन कैसे बर रहे है अने परन्तु खबर चे आपने कीवरी ते ट्रेन भरी रहे है हम खुद नीचे उतर कर आपने पते नीचे उतरी ने लोगों को चड़ा रहे है लोगों को चड़ा रहे है बाई ट्रेन चला जाएगा बाई ट्रेन जती रहे से ट्रेन पे चड़के लोगों कीचो ट्रेन से नीचे उतर के मत कीचो अरे तमें ट्रेन मा उभा रहिनेज लोगों ने खेचो नीचे उतरी ने लोगों ने धक्को नहीं मारो बहुत सार लोग ट्रेन से नीचे उतर के आये हैं पॉलुस कहता है कई ऐसा न हो कि मैं दूसरों का प्रचार करूँ पर समय अंत में निकम मा ठेरूँ अने पाउल प्रेडित इटला मा टेच तो एउ कहे छे के रखेने बीजाओ ने प्रचार करवा थी अंते हूं पोते ना पसंद थाओं जिसमें से दुष्टा आत्मा निकाली वो स्वर्च चला गया और जिसने निकाली वो नीचे बेड़ा है नहीं तो होगा लास मैसा आपको अवास सुने देगी पॉं जो भीड चड़ी हुई यह आपको उपर नहीं चड़वादे कई साल पहले मैं भी ट्रेन से नीचे उतर गया था लोगों को इखटा करना है लोगों ने इखटा करवाजे मुट्टी सभा करवानी छे प्रभु ने का बंद करे सब मारा चरणों मा बेश पहले सुन में क्या बूलने की कोशिश कर रहा हूँ पहला साभड हूँ सु कहवा माटे कोशिस करो जो इशु ने कहा प्रातना करो तो उसने कहा ये प्रातना करो बड़ी मिटिंग्स रखना बहुत अच्छी बात है बोटी सभानों आयोजन करो सारी बाबत छे लेकिन ये भी देखो के तुम बचे हुए हो के नहीं हो परंतु एपन जुओ के तमारों बचाव थयो छे के नहीं बीशु ने कहा प्रात्ना करो के जैसे उसकी इच्छा वहां पूरी होती है वैसे पृत्वी पर भी हो क्या आप जानते हो स्वर्ग में प्रभु की मर्जी कैसे पूरी होती है 2000 साल पहले 2000 वर्स पहला एक स्वर्दूत परमेश्टर के सामने खड़ा था परमेश्टर उसे कहता है पृत्वी पे जा नासरत में वहां पर एक लड़की है उसका नाम मर्यम है उसको बोल इशू तेरे गर्भ में आएगा वो स्वर्दूत नीचे उत्रा मर्यम से मिला और इसको कहता है आनंद और जय तेरी हो तुझसे एक बालग पैदा होगा पूरा संदेश सुना के ये स्वर्दूद वापत प्रभू के सामने खड़ा हो गया कि प्रभू कुछ कहेगा कुछ और फिर मैं जाओंगा कांदर में प्रभू कैसे और इसामड़ी नों पाचो जय इसके सामने खड़े होके उसको सुनता है फिर करता है अने कि अगतर आगर ते उभो रहें चैंड़े अने पची बहुता है यह शू कहता है जैसे उसकी मरजी इस तरह पूरी होती है वेसे पृत्वी पर भी हो ताके लोग भी इस पुर्थवी पे प्रभु के सामने उसके वचन का इंतिजार करें और करें इससे उसकी मर्जी पूरी होती है इस पुर्थवी पर सबसे बहतरीन काम है प्रभु की मर्जी पूरी करना आप रुद्वीव पर सौती उत्तम काम छे प्रभुनी इच्छा पूरी करवू यदि आप कन्फ्यूस हैं इस बात को लेके के प्रभु की इच्छा क्या है मेरे जीवन में तो मैं आपको बताना चाहता हूँ आज प्रभु की मर्जी क्या है आपको डिसर्ब होने की कोई जरुरत नहीं है प्रभु की मर्जी उसके वच्छन में लिखी गई है और मैं आपको पताना चाहता हूँ प्रभु की मर्जी है के हम सब एशु की तरह बने परमेश्वर हर एक में अपना बेटा देखना चाहता है कई लोग कहते हैं ब्रदर मेरी बुलाट क्या है मझे नहीं पता है प्रभु ये मने सामाटे पसंद करयो छे पहले सुना था नव वर्दान थे आज दसवा वर्दान भी आ गया है कई लोग कहते हैं मझे वर्षिप करने का वर्दान है दस्वा वर्दान 2019 में एड हुआ है बाइबल कहते हैं सब आरादकें अर एक आरादना खड़ सकता है मैं आपको बताना चाहता हूँ आपकी पहली बुलाहट पास्टर प्रचारक बनना नहीं आपकी पहली बुलाहट ईशू की तरह बनना है ईशू पत्रस से मिले और पत्रस से वो कहता है मेरे पीछे चल मारी पाच़दाओ ने पहली बनना है उसके पीछे चलना और आपका मेरे पीछे चल साधारण शाप्तों में ईशू ने पत्रस से कहा उसके पीछे चल मैं डिसाइड करूँगा के तू क्या बनेगा अने इस ये बहुत साधाराण सब्दो मा पीतर ने कहिए के तू मारी पाछडाओ अने हो निर्णई करीज के हो तने सुबनाविश खोद डिसाइड मत करो के मैं जेर्मेन, मैं सेकरेटरी, मैं पास्टर, मैं प्रचारक उसके पीछे चलो, वो तुमें बनाएगा पोते तमारी जाते तमें निर्णई नहीं करो के तमें जेर्मेन, सेकरेटरी, पास्टर के प्रचारक परन्तु ए प्रभू ने निर्णई करवादो तामे सुबंचो वो पंजाब मा हतो लुदियाना नामनी जिग्या मा हुँ हतो वहाँ पर एक आंटी आई तिया एक आंटी काके आवया उनको बच्चा पैदा हुआ था इमने बालक थो हतो यह पच्चा सरफ 15 दिन का था अने आप बालक मात्र पंदर दिवसणों हतो उनके हाथ में था इमना हाथो मा हतो बोला मेरे बच्चे के लिए दुआ करो अने इमने कहिऊ कि मारा बालक ने माठी प्रातना करो आने यह का जरूर आपके बच्चे का नाम बताईए चानते उस बच्चे का नाम क्या था अने तमने खबर छे बालक नाम सुहतू Prophet Samuel मैं आभी तक बाई बनावा हूँ ये प्रोफिट बन गया अत्यार सुधी तो भाईज रहे हो छो आतो प्रभोदक बनियो इने कहवाई छे पोटेज बनावेला प्रभोदको आजकाल बदा ने क्या क्या करते हैं किसको प्रोफिट बना दिया किसको एपोस्चल बना दिया कोई इकने प्रभोदक बनावी दिदो कोई इकने प्रेरित बनावी दिदो हम हिंदुस्तानी ऐसे ही हैं अपने पो भार्द When The पयाव मिलों कि टो जानाते प। वा को लिखा था। ऐग देन एक आत्मी न मरा था उस आत्मी को जानता था उसके काम सब बुरे होते थे उस्के मेरे पीछे एकसला के लिखा था यह सकता है तो मैं भी आ सकता है मैं कुई आ अभी सबकहे, अगर इसे लोग भी स्वर्ग जा सकते, तो हम लोग अपने हाप कोना मारते क्यों है, जो इवा लोग को स्वर्ग जाई सके छे, तो आपने अपनी पोता नी जाते ने इкийPE हम मारेते अब लोग इतने अच्छे हैं सबको स्वर्बेस्ते अपने इतला वदा सारा लोगों चे के बद्धा ने स्वर्गज मुख लिये चे सच्चाई को जानी जे साच्यू चे सच्चाई चे मने जानी है